Hello students, welcome to Kalyani IAS Academy. As you know, हमारी एथिक्स की सीरीज़ चल रही है एंड इस सीरीज़ में हम प्रेजेंटली यूनिट वन को कंटिन्यू कर रहे हैं। I guess you all know, हमारे प्रीवियस सेशन में हम गुरु नानक जी की फिलोसफी को कवर कर चुके हैं and now in this session we are going to cover Kabir philosophy. Kabir ji, अगर मैं इनकी बात करूं तो ये जो अपनी टीचिंग्स है उसको दोहों में या फिर सॉन्ग्स में एक्सप्रेस करना जो है पसंद करते थे और इनके ये जो दोहे हैं और सॉन्ग्स हैं इन्होंने हमारी सोसाइटी पर क्या करा, काफ़ी डीप इम्पैक्ट जो है क्रिएट करा है। इन्हीं में से एक दोहा जो है मैं अभी आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ, that is गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। मतलब गुरु और गॉड अगर दोनों आपके सामने स्टैंड कर रहे हो तो आप अपना जो ग्रैटिट्यूड है पहले किसको एक्सप्रेस करेंगे। तो इस पर कबीर जी कहते हैं कि आप पहले जो गुरु हैं उनको सम्मान देंगे, रिस्पेक्ट देंगे, because गुरु ने ही क्या करा है, आपको जो गॉड है उसका पाथ जो है शोकेस करा है। अब if I talk about today's session, तो उसको जिस सीक्वेंस में हम अंडरस्टैंड करेंगे वो स्लाइड जो है आपके सामने है। First we will see introduction of Kabir, then we will understand Kabir as a philosopher, और उसके बाद हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं देखेंगे। Now let us start introduction of Kabir. अब कबीर, अगर मैं इनके नाम की बात करूं तो इसका मतलब होता है the great one, और डेफिनेटली कबीर जी जो हैं वो ग्रेट थे, because अगर हम इनके टाइम पीरियड की बात करें that is fifteen century, so उस टाइम पर जो हमारी सोसाइटी थी तो वो किस पर रन होती थी, तो वर्ण सिस्टम पर रन होती थी, यानी क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र। पर ये जो वर्ण सिस्टम है ये फिफ्टीन सेंचुरी तक आते आते क्या हो चुका था, करप्ट हो चुका था। इसमें कास्टिसिज्म यानी जातिवाद का डोमिनेंस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। लोग जो हैं वो रिलीजन से ज़्यादा उससे रिलेटेड जो रिचुअल्स है, सेरेमनीज है, यज्ञ है, पाखंड है, आडंबर है, वो बहुत ज़्यादा करने लग गए थे। एंड इस टाइम के अगर मैं रूलर्स की बात करूं तो मुस्लिम रूलर्स थे, और जो मुस्लिम रूलर्स थे उनके कारण जो हिंदू है और मुस्लिम है उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स भी क्या हो रहे थे, लगातार जो है बढ़ रहे थे। और अगर उस टाइम के लोगों की बात की जाए तो लोग बहुत कम एजुकेटेड थे, पर उनके अंदर प्रेजुडाइसेस, पूर्वाग्रह जो है वो बहुत ज़्यादा थे। और जो ह्यूमन राइट्स है और वुमेन राइट्स है उनकी तो बात ही मत करिए।
ऐसे टाइम पर कबीर जी का बर्थ होता है कहाँ? काशी में, जिसको हम क्या कह सकते हैं, इंडिया की रिलीजन कैपिटल जो है कह सकते हैं। एंड काशी जैसी प्लेस पर बर्थ लेकर कबीर जी जो सोसाइटी में जो भी सोशल डिफेक्ट्स होते हैं उन पर ऐसे ऐसे हार्श स्टेटमेंट्स पास करते हैं जो इवन आज भी कोई करेगा तो उसको जेल तक हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल वो कहते हैं, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। ऐसे थे हमारे कबीर जी। अब इनके अगर हम पेरेंट्स की बात करें, so it is very much believed कि इनके पेरेंट्स जो हैं वो एक मुस्लिम फैमिली के थे, that is Neeru and Nima. But कुछ लोग इस पर जो है डिस्प्यूट्स क्रिएट करते हैं और वो कहते हैं कि इनके पेरेंट जो हैं उसमें जो इनकी मदर है वो एक्चुअली में क्या थी, वो एक ब्राह्मण विडो थी और जो नीरू और नीमा है उन्होंने इनकी सिर्फ क्या करी है, अपब्रिंगिंग करी है। So in this way we can say कि सब एग्री करते हैं कि जो कबीर जी है उनकी अपब्रिंगिंग जो है एक मुस्लिम फैमिली में होती है। अगर हम इनकी कास्ट की बात करें तो कास्ट से ये वीवर थे, जुलाहा थे, यानी कपड़ा बुनने का काम जो है ये करते थे, which means कि ये काफ़ी पुअर थे, जिसके कारण इनकी एक प्रॉपर फॉर्मल एजुकेशन या बुक एजुकेशन जो है नहीं हो पाई और ये क्या रह गए, ये इलिटरेट रह गए। But let me tell you, we are talking about Kabir. तो कबीर जी जो हैं वो अपने टाइम के जो चिल्ड्रन हैं उनसे बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे। उनका जो मन है वो किस में लगता था, तो वो जो हमारी जो मिस्ट्रीज होती हैं लाइफ और डेथ को लेकर, इनको सॉल्व करने में वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे और पर्टिकुलरली वो गॉड जो है उसको अंडरस्टैंड करना चाहते थे। इसी के कारण वो बाद में क्या बनते हैं, तो वो सेंट पोएट और एक सोशल रिफॉर्मर जो है उसके तौर पर एस्टेब्लिश जो है हो जाते हैं। But now you must be thinking कि जब ये अनएजुकेटेड थे या इलिटरेट थे तो फिर इनको इतना स्पिरिचुअल नॉलेज जो है कैसे मिला? डेफिनेटली इनका कोई ना कोई क्या रहा होगा, गुरु रहा होगा। तो इनको गुरु मिलता है that is स्वामी रामानंद। अब काफ़ी लोग एक्सेप्ट करते हैं कि इनके फर्स्ट गुरु कौन थे, तो स्वामी रामानंद थे, जिनकी अगर मैं बात करूं तो वो क्या थे, वो एक वैष्णव थे जो कि अद्वैत फिलॉसफी जो है उसमें बिलीव करते थे। अद्वैत फिलॉसफी, इसको शंकराचार्य में हमने काफ़ी डेप्थ में अंडरस्टैंड करा है कि हम सब क्या है, हम सब ब्रह्म है, जो गॉड है, ईश्वर है, हम उसका ही क्या है, अंश है। और गॉड क्या है, तो गॉड सिर्फ एक है, या फिर मुझे एग्जैक्टली कहना चाहिए कि गॉड जो है वो दो नहीं है। तो अब ये जो रामानंद जी है, I guess you are pretty clear कि ये क्या थे, तो ये कट्टर हिंदू थे। तो you must be thinking कि जो कबीर जी है जो कि एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो उनको टीच करने के लिए ये कैसे एग्री कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो कबीर जी है उनकी स्मार्टनेस का ही रोल रहता है। कबीर जी क्या करते हैं, जहां पर स्वामी रामानंद जी जिस घाट पर सुबह स्नान के लिए जाते हैं वहां पर कबीर जी सीढ़ियों पर लेट जाते हैं और जैसे ही रामानंद जी का कबीर पर पाँव पड़ता है और रामानंद जी कहते हैं राम राम, वैसे ही कबीर जी तपाक से कह देते हैं कि मुझे मेरा गुरु मंत्र मिल गया, अब से आप ही मेरे क्या हैं, गुरु हैं। एंड इस क्लेवरनेस से रामानंद जी बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं और वो कबीर जी को क्या करते हैं, अपने डिसाइपल के रूप में एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर मैं इनकी फैमिली की बात करूं, so it is very much accepted कि इनकी वाइफ का नाम रहता है लोई, जिससे इनके दो बच्चे होते हैं, that is Kamal and Kamali. अब अदर देन his family अगर मैं इनकी लाइफ की बात करूं तो ये एक वॉन्डरर जो है की तरह लाइफ बिताते हैं, यानी घूम घूम कर क्या करते हैं, जो इनका आइडिया है, जो इनके व्यूज है, उसको वो म्यूजिक और चैंटिंग से क्या करते हैं, एक्सप्रेस जो है करते हैं। एंड इवन अगर हम इनके दोहों को देखें तो इनके दोहों में आप देखेंगे ब्रज, अवधी, राजस्थानी ऐसी कई सारी बोलियों का यूज हुआ है जो क्या करता है, इस बात को इंश्योर करता है कि ये क्या थे, एक वंडरर थे। अब इनकी जो डेथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इनकी डेथ होती है कहाँ पर, मगहर में, जिसके बारे में कहा जाता है कि if a person dies in Maghar तो वो डायरेक्टली कहाँ जाता है, तो वो हेल में जाता है। एक्चुअली होता यह है कि इनके टाइम पर एक बिलीफ रहता है कि अगर किसी पर्सन की डेथ काशी में होती है तो वो पर्सन कहाँ जाएगा, डायरेक्टली हेवन में जाएगा। तो इस पर कबीर जी कहते हैं अगर काशी में मरने से मेरी मुक्ति होती है तो ऐसी मुक्ति का कोई मतलब नहीं है। इसीलिए वो पूरा इंतज़ाम करते हैं कि उनकी डेथ कहाँ हो, जो मगहर में हो। अब इनके डेथ के टाइम पर ही क्या होता है, जो हिंदू और मुस्लिम्स है, it is said कि उनमें कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, क्योंकि जो कबीर है उन्हें गुरु नानक जी की तरह हिंदू और मुस्लिम जो है दोनों की दोनों जो है पसंद करते हैं। तो उस समय पर it is said that कि कबीर जी की जो बॉडी है वो गायब हो जाती है एंड उसकी जगह सिर्फ फ्लावर्स जो हैं वो स्प्रेड जो है रह जाते हैं। तो हिंदूज जो हैं वो अपने हिस्से के फ्लावर्स उठा के ले जाते हैं और मुस्लिम्स अपने हिस्से के फ्लावर्स जो है उठा के ले जाते हैं एंड दोनों अपने अपने रिचुअल्स के अकॉर्डिंग इनका अंतिम संस्कार जो है कर देते हैं। अब अगर मैं इनकी कंपोजिशंस की बात करूं, so try to understand, Kabir ji जो हैं उन्होंने अपनी लाइफ में काफ़ी सारे वर्सेस जो हैं, यानी अगर मैं बात करूं पोएम्स, कविता, श्लोक वगैरह जो है रिटर्न डाउन करे थे। ये चीज़ें क्या करती थी, ये इनके जो व्यूज़ हैं किस पर, स्पिरिचुअलिटी यानी गॉड पर और डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ यानी कि सोसाइटी पर, उसको क्या करते थे, क्लियर करते थे। अब इनके ये जो वर्सेस है ये मेनली जो है किस फॉर्म में है, तो ये वर्सेस मेनली सॉन्ग्स के फॉर्म में है, जिसे हम क्या कह सकते हैं, पद कह सकते हैं, और राइमिंग कपलेट्स के फॉर्म में है, जिसे हम क्या कह सकते हैं, दोहा जो है कह सकते हैं। और इनकी जो सबसे पॉपुलर कंपोजिशन है तो वो कौन सी है, वो बीजक है। But now you must be thinking कि sir as you have told us Kabir ji जो है वो तो कुछ भी राइट डाउन ही नहीं कर सकते थे, तो फिर उनकी ये कंपोजिशन कहाँ से आई? So let me tell you, Kabir ji जो कुछ भी बोलते थे वो एक्चुअली में उनके जो फॉलोअर्स थे उन्होंने क्या करा है, रिटर्न डाउन करा है। और उसी राइटिंग से सबसे लार्जेस्ट कलेक्शन जो है कबीर जी के वर्सेस का बनाया गया है, that is बीजक। ठीक है, अब ये जो बीजक है इसको अगर हम ब्रेक डाउन करें तो इसको जो है तीन पार्ट्स में तोड़ा जाता है, रमेनी, शब्द और साखी। इसमें साखी जो है इसमें क्या है, तो इसमें कबीर जी के दोहे हैं जो उनके प्रैक्टिकल नॉलेज को शोकेस करते हैं। जैसे हमने देखा गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए। ठीक है, अब ये जो शब्द है इसमें कबीर जी के क्या है, तो इसमें कबीर जी के सॉन्ग्स है जिन्हें हम क्या कह सकते हैं, जिन्हें हम जो है पद जो है कह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो पद है ये किस पर है, तो ये ब्रह्म पर है, गॉड पर है। और जो कबीर जी है उनका गॉड कैसा है, निर्गुण है। तो इनके एक सॉन्ग की एक लाइन जो है मैं आपको सुना देता हूं, निर्भय निर्गुण गुण रे गाऊंगा। ठीक है, अब ये जो रमैनी है इसमें आप क्या देखेंगे, इसमें आप देखेंगे कबीर जी की चौपाइया। अब ये चौपाइया किस पर है, तो जो कबीर जी की फिलॉसफी है, जो कबीर जी का रहस्यवाद है, मिस्टिसिज्म है, उस पर ये चौपाइया जो है बनाई गई है। अब इनकी जो कंपोजिशन है यानी कि बीजक, यही सेक्रेड बुक बन जाती है किसकी, कबीर पंथीस की। और ये कबीर पंथ क्या है, ये कबीर जी के फॉलोअर्स हैं। But let me tell you, ये जो कबीर जी के फॉलोअर्स हैं तो ये किसके जैसे हैं, तो ये कबीर जी के जैसे ही हैं। ये क्या हैं, तो ये वंडरर्स हैं और जगह जगह वंडर करके ये क्या करते हैं, म्यूजिक और चैंटिंग यानी जप के फॉर्म में जो कबीर जी की टीचिंग्स है उनको क्या करते हैं, सराउंड करने का, फैलाने का काम जो है ये करते हैं। और ये क्या नहीं है, तो ये एक जो है रिलीजन जो है नहीं है, जैसे सिखिज्म है, ये सिर्फ एक सिर्फ क्या है, ये एक सेक्ट है जो कबीर जी की स्पिरिचुअल फिलोसॉफी को क्या करता है, फॉलो करता है। तो I guess Kabir ji जो है उनका एक बेसिक इंट्रोडक्शन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको और क्लियर होनी चाहिए कि जो कबीर जी के वर्सेस हैं ये कहाँ पर भी इनकॉर्पोरेट करे गए हैं, तो ये आदि ग्रंथ में भी कॉर्पोरेट करे गए हैं। और इवन कितने हैं, मोर देन 500 वर्सेस जो हैं गुरु ग्रंथ साहिब में दिए गए हैं। और ये जो कबीर जी के वर्सेस है ये क्या है, तो ये सबसे बड़ा नॉन सिख कंट्रीब्यूशन है गुरु ग्रंथ साहिब में। What I am trying to say, जो गुरु ग्रंथ साहिब है तो वो किसने लिखी है? वो सिखों के गुरुओं ने लिखी है। तो जो सिखों के गुरु हैं उनको हटाकर सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है गुरु ग्रंथ साहिब में वो अगर किसी का है तो वो कबीर जी का है। Now let us understand Kabir as a philosopher. अब कबीर की जो पोएट्री है वो एक्चुअल में एक रिफ्लेक्शन है किसका? उनकी फिलोसॉफी अबाउट लाइफ का। और उनकी जो लाइफ के लिए फिलोसॉफी है वो क्या है, तो वो बहुत ज़्यादा क्लियर कट है कि हमारी जो लाइफ है उसे हमें कैसे लिव करना चाहिए, तो एक बहुत ही सिंपल मैनर में लिव करना चाहिए। What I am trying to say here कि हम सब जो है अपने अगर बर्थ की बात करें तो उसकी प्रोसेस क्या होती है, सबकी सेम होती है। सो, हम कह सकते हैं कि ना तो कोई हिंदू होता है, ना तो कोई मुस्लिम होता है, ना तो कोई ब्राह्मण होता है, ना तो कोई शूद्र होता है। सबकी सब क्या है, सबकी सब जो है वो कंप्लीटली इक्वल है, हम में किसी तरह का कोई डिफरेंस जो है नहीं है। एंड इवन अगर हम अपने गॉड की बात करें तो कोई उसे राम कहता है तो कोई उसे अल्लाह कहता है, कोई उसे खुदा कहता है तो कोई उसे विष्णु कहता है। ये सब क्या है, ये सब एक गॉड के ही नाम है। तो हमें रिलीजन के नाम पर या गॉड के नाम पर या कास्ट के नाम पर किसी भी तरह से कोई डिस्क्रिमिनेशन या फाइट जो है नहीं करनी चाहिए। एक्चुअली जो कबीर है वो क्या करते हैं, जो हिंदुइज्म है और जो इस्लाम है, इन दोनों ही रिलीजन्स की जो अच्छी टीचिंग्स है उसको वो क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। जैसे हिंदुइज्म से वो एक्सेप्ट करते हैं री इनकारनेशन को और कर्मा को, और इस्लाम से वो एक्सेप्ट करते हैं इंडियन सूफी एसेटिक्स की और मिस्टिज्म की टीचिंग्स को। अब एक्चुअली में कबीर जो है वो क्या देना चाहते हैं, तो वो एक यूनिवर्सल पाथ जो है देना चाहते हैं जो कि फॉलो किया जा सके किसके द्वारा, दोनों के दोनों, हिंदू और इस्लाम के द्वारा। अब यहाँ पर वो एक्चुअली करते क्या है, तो लोगों की जो थिंकिंग है उसको वो क्या करते हैं, अपने टाइम पीरियड के लोगों की जो थिंकिंग है उसको वो क्या करते हैं, अपनी मॉरलिटी यानी अपनी नैतिकता, स्पिरिचुअलिटी यानी आध्यात्मिकता और ह्यूमैनिटी यानी मानवता के जो उनके लेसन्स है उससे चेंज करने का ट्राई जो है वो करते हैं। अब इसी बात को मैं आपको एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे वो क्या करते थे, तो वो आइडियल वर्शिप जो है उसको कंप्लीटली डिनाई करते थे, और इसके लिए उनका दोहा है, पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते तो चाकी भली पीस खाए संसार। अब यहाँ पर कबीर जी कहना चाहते हैं कि पत्थर जो है उसकी पूजा करने से अगर जो गॉड हैं हरि जो है वो मिल जाते हैं तो फिर तो मैं एक माउंटेन की, पहाड़ की पूजा करना चाहूँगा।
अब एक्चुअली में वो यहाँ ये कहना चाहते हैं कि हमें जो है किसी पत्थर की पूजा करने की जगह ऐसी चीज़ों को इंपॉर्टेंस देना चाहिए जो दूसरों के लिए क्या है, यूजफुल है। जैसे कि अगर हम एक स्टोन फ्लोर मिल की बात करें, एक चक्की की बात करें, तो ये चक्की क्या करती है, जो गेहूं है उसको क्या करती है, पीसने का काम करती है, जो कि हमारे क्या आता है, खाने के लिए काम आता है। अब डेफिनेटली you can say कि यहाँ पर जो अटैक है वो किसकी रिलीजन की प्रैक्टिसेस पे हो रहा है, तो वो हिंदू रिलीजन की प्रैक्टिसेस पर हो रहा है। But let me tell you, Kabir ji जो हैं वो किसी को भी नहीं छोड़ते थे। जो मुस्लिम रिलीजन में उन्हें जो मीनिंगलेस प्रैक्टिसेस लगती है वो इवन उनको भी क्वेश्चन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप ये इसमें देख सकते हैं, कंकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए, तो चढ़ मुल्ला बांग दे क्या बहरा है खुदाए। अब what he was trying to say कि कंकड़ पत्थर यानी कि पेबल्स और स्टोन जो है उसको इकट्ठा करके आप अपनी क्या बना लेते हो, मस्जिद जो है बना लेते हो। और फिर उसमें क्या होता है, तो उसमें मुल्ला जो है जो कि क्या करते हैं भाई, जो क्या कहते हैं बांग देते हैं, यानी कि ये कह रहे हैं मुर्गे की तरह, मुर्गे की तरह, मैं ये मैं नहीं कह रहा हूं, मुझ पर आप कोई केस मत कर दीजिएगा, ये कबीर जी के व्यू हैं, ठीक है। बांग देते हैं यानी मुर्गे की तरह जो मस्जिद में ऊपर वाला हिस्सा है वहां पर चढ़कर चिल्लाते हैं, तो क्या जो खुदा है वो बहरा है। What he was trying to say here कि जो गॉड है वो तो एक्चुअली में क्या होता है, तो वो एक ओमनीपोटेंट एंटिटी है, ओमनीप्रेजेंट एंटिटी है। वो तो एक चींटी की आवाज़ जो है, आहट जो है, वो भी सुन सकता है। तो फिर आपको मस्जिद में सबसे ऊपर वाले हिस्से में खड़े होकर चिल्लाने की क्या रिक्वायरमेंट है? तो ये एक्चुअली में दिखावे के अलावा कुछ भी नहीं है। तो इस तरह से हिंदू और मुस्लिम दोनों रिलीजन की जो मीनिंगलेस प्रैक्टिसेस उन्हें लगती है वो उनको क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं। एंड इसके अलावा most importantly he was the first to reconcile Hinduism and Muslim. मतलब जो हिंदू है और मुस्लिम्स है उनके बीच में सुलह कराने की कोशिश करने वाले ये फर्स्ट कहे जाते हैं। और इनकी जो टीचिंग्स है वो एक्चुअली में सिंक में है किसके, भक्ति मूवमेंट के, जिसको आप हिस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में जो है अंडरस्टैंड करते हैं। अब भक्ति मूवमेंट में क्या होता है, फोकस होता है किस पर, कास्ट की इक्वलिटी पर, और इसमें प्रीच किया जाता है किसका, डिवोशन का पाथ, जो डिस्कार्ड करता है किसको, सारे रिचुअल्स को, यानी कि यज्ञ वगैरह सभी तरह की रॉन्ग प्रैक्टिसेस को, और जो है फेवर करता है किसको, लव और डिवोशन के पाथ को। अब कबीर की जो फिलॉसफी है As we have understood in the starting of this session, इसको हम दो पार्ट्स में अंडरस्टैंड करेंगे। First is spiritual thoughts of Kabir and second is social thoughts of Kabir. So now let us understand spiritual thoughts of Kabir. अब कबीर जो है वो अपनी कोई एक standard philosophy straight forward way में नहीं देते हैं। वो एक्चुअली में क्या है, दूसरी फिलोसॉफी से इन्फ्लुएंस्ड है। जैसे जो हिंदुइज्म है उसमें ब्राह्मणिज्म से वो इन्फ्लुएंस्ड है, हिंदू और बुद्धिज्म तांत्रिज्म से वो इन्फ्लुएंस्ड है, teaching of Nath yogis and जो इमेजलेस गॉड है इस्लाम का उससे वो क्या है, इन्फ्लुएंस्ड है। अब ये सब चीज़ें उन्हें क्या करती है, ये उन्हें स्ट्रिक्टली अगेंस्ट कर देती है किसके, रिचुअल्स के और मीनिंगलेस प्रैक्टिसेस के किसी भी रिलीजन के, जिसका हमने एग्जाम्पल जो है अभी यहाँ पर देखा कि वो किन चीज़ों के अगेंस्ट है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब इसके बाद इनके जो वर्सेस हैं, ये जो पोएम्स हैं इनकी, वो क्या करी गई है, तो वो उन्होंने कंपोज करी है कैसे, प्रोलिफिकली। मतलब इनके हर वर्स का क्या है, एक मीनिंग है, एक यूज है, जो अगर फॉलो किया जाए तो हमारी सोसाइटी क्या हो सकती है, वो पहले से एक बेटर प्लेस जो है बन सकती है। और इनके जो वर्क है वो रिफ्लेक्ट करते हैं क्या, इनके व्यूज ऑन स्पिरिचुअलिटी। और कई सारे एस्पेक्ट्स पर इन्होंने क्या करे हैं, अपने स्पिरिचुअल आइडियाज जो हैं दिए हैं, जो आपके सामने यहाँ रिटर्न है, that is God, soul, impermanence of the world, Maya, path of bhakti and salvation. Now let us understand them one by one. सबसे पहले हम बात करते हैं गॉड की। अब गॉड जो है वो कबीर की जो फिलोसॉफी है उसका क्या रहते हैं, फोकल पॉइंट, यानी मेन फोकस, मेन सेंटर जो है रहते हैं। क्योंकि अगर आप जो कबीर है उनकी गॉड को लेकर फिलोसॉफी को समझ जाएंगे तो आप उनका स्पिरिचुअल से तो ठीक है, इवन सोशल व्यू भी क्या कर लेंगे, अंडरस्टैंड जो है कर लेंगे। अब कबीर जो है वो गॉड को क्या करते हैं, मल्टीपल नेम से एड्रेस करते हैं। वो कहते हैं जो गॉड है उसे अलोन को, यानी एक अकेले गॉड को हम क्या कह सकते हैं, हम राम भी कह सकते हैं, रहीम भी कह सकते हैं, गोविंद भी कह सकते हैं, अल्लाह भी कह सकते हैं, खुदा भी कह सकते हैं, हरि भी कह सकते हैं। गॉड तो क्या है, वो तो सिर्फ एक है, वो हिंदू या मुस्लिम में क्या नहीं होता, डिवाइड नहीं होता, वो सभी जगह है। उसका डोमेन क्या है, अनलिमिटेड है। वो क्या है, वो प्योर है, वो सेक्रेड है, वो एग्जिस्टिंग है, वो विदाउट फॉर्म, यानी उसका कोई आकार नहीं है, कोई रूप नहीं है, वो लाइट है, वो एंडलेस है, वो इनसेपरेटेबल है। That is वो क्या है, वो निर्गुण है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो कबीर है उन पे सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किसका है, तो वो अद्वैतवाद का है। तो अब स्पिरिचुअल फिलोसॉफी अगर आप उनकी और बेटर वे में अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो आपको हमारा एक सेशन देखना चाहिए, किस पर, शंकराचार्य पर। ये टू आवर सेशन है जिसमें हमने बहुत डेप्थ में डील करा है, माया क्या है, साल्वेशन क्या है, वर्ल्ड जो है वो कैसा है, सोल क्या है, गॉड क्या है। तो इससे आपको कबीर का जो स्पिरिचुअल थॉट है वो ज़्यादा बेटर वे में अंडरस्टैंड होगा। अब यहाँ पर जो कबीर है उनके लिए एक्चुअली में गॉड का फेवरेट नाम क्या है, तो वो है उनके लिए साहिब। ठीक है, I guess आपने बचपन में दोहों में सुना भी होगा। अब गॉड जो है वो क्या है, तो वो ओमनीपोटेंट है, ओमनी प्रेजेंट है, वो हर तरह की उसके पास पावर है और वो हर जगह है। और उसको आप सिर्फ वर्शिप कैसे कर सकते हो, तो आप उसको सिर्फ लव और डिवोशन जो है इससे वर्शिप जो है कर सकते हो। मतलब मंदिर में जाने की आपको सीधे-सीधे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको किसी तरह के रिचुअल्स जो है फॉलो करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपके अंदर बस क्या होना चाहिए, गॉड के लिए और उसके एंटिटीज यानी कि इंसानों के लिए प्रेम होना चाहिए, आपको गॉड के लिए डिवोशन होना चाहिए, भक्ति होना चाहिए, जिसके पीछे आपका कोई मोटिव नहीं होना चाहिए। इस तरह से कबीर यहाँ पे कहते हैं कि गॉड क्या है, वो वन है और उसका कोई सेकंड ऑप्शन जो है नहीं है। आप गॉड को राम कहो या रहीम कहो, असल में वो एक ही है। तो एक्चुअली में कबीर यहाँ पर क्या प्रीच कर रहे हैं, तो वो यहाँ पर मोनोथिज्म जो है प्रीच कर रहे हैं कि गॉड एक है, उसका कोई दूसरा नाम नहीं है। विष्णु और ब्रह्मा और अगर हम बात करें महेश, ये तीनों क्या है, ये तीनों असल में एक ही है, जिनको हम अलग-अलग फंक्शंस के कारण अलग-अलग जो है देखते हैं। और इसी के लिए जो कबीर है वो कहते हैं, where are you looking for me, I am with you, I am neither in pilgrimage nor in idols nor in solitude, I am neither in jap nor in tap nor in resolutions और in fast, I am neither in observing rituals nor in yoga और in sannyas, nor I am in breathing or in the body, I am neither in the skies nor in the universe nor in the caves in pranayam. Yes, if there is a true seeker, I can be reached in a moment. Kabir says, listen O sadhu, I can be reached only through faith. What Kabir is trying to say here कि जो गॉड है, अगर आप उसको ढूंढोगे मंदिर में, पिलग्रिमेज में, सॉलिट्यूड का मतलब यहाँ पर है एकांत में, या फिर जप में, तप में, या फिर कहीं भी, तो गॉड आपको कहीं नहीं मिलेगा। पर अगर कोई सच्चा सीकर है, अगर किसी पर्सन के अंदर वाक्य में लव है, डिवोशन है, तो अगर उसमें गॉड के प्रति रियल जो है फेथ है, विश्वास है, तो उसको जो गॉड है वो एक सेकंड में जो है अपने अंदर ही मिल जाएगा। क्योंकि हम सब क्या है, हम सब जो है ब्रह्म है, हम सब गॉड का क्या है, पार्ट है, और हमारे अंदर जो सोल है वो क्या है, तो वो गॉड का ही पार्ट है, और उसी में हर तरह का नॉलेज जो है वो दिया हुआ है। इसे बाहर कहीं ढूँढने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। As I have told you, ये चीज़ें आपको डेप्थ में क्लियर होगी हमारे शंकराचार्य वाले सेशन में। अब इसके अलावा जो शंकराचार्य हैं उनके अलावा जो कबीर हैं वो सोल पर कहते हैं कि जो सोल है वो एक्चुअली में क्या है, तो सोल जो है वो लाइफ भी है, वो ब्रेथ भी है, वो नॉलेज भी है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, सोल जो है वो असल में क्या है, तो वो गॉड का ही पार्ट है। जो गॉड है, ब्रह्म है, उसने ही क्या करा है, हम सबको क्रिएट करा है। पर क्योंकि ये गॉड का पार्ट है तो इसलिए ये क्या भी है, तो ये जो है क्रिएटर भी है, यानी कि ये नॉलेज भी है और ये नॉलेजेबल भी है। थोड़ा सा टफ हो सकता है समझने के लिए, बट ट्राई टू अंडरस्टैंड। जैसे ये गॉड है तो अब गॉड ने हम सबको क्या करा है, क्रिएट करा है, तो इसलिए जो हम हैं यानी कि सोल्स हैं, ये क्या है, गॉड की क्रिएशंस हैं। बट हम क्या हैं, हम एक्चुअली गॉड का ही तो पार्ट है, गॉड ने हमें अपने में से ही तो क्रिएट करा है, तो इसलिए हम गॉड की क्रिएशन होने के साथ साथ हम क्या हैं, हम खुद भी क्रिएटर भी हैं, हम नॉलेज भी हैं और हम नॉलेजेबल भी हैं। सोल जो है यही क्या है, यही क्रिएटर ऑफ ऑल थिंग्स है और यही क्या है, डिस्ट्रॉयर भी है। कबीर जो है वो एक्चुअली यहाँ पर क्या बता रहे हैं, तो वो यहाँ पर मोनिस्टिक फिलोसफी यानी अद्वैतवादी जो है एक्सप्लेन कर रहे हैं। और इसका वो एग्जाम्पल देते हैं कि काउस जो है वो क्या होती हैं, डिफरेंट कलर्स की होती हैं, पर उनसे जो मिल्क मिलता है वो क्या होता है, सेम होता है। उसी तरह से हमारे अंदर जो थॉट्स हैं, आइडियाज़ हैं, वो क्या हो सकते हैं, डिफरेंट हो सकते हैं, बट हमारे अंदर जो सोल है वो क्या है, सेम है। और ये सोल क्या है, ये वन है, ये इनसेपरेबल है और ये सेल्फ क्रिएटिंग है। ये सोल जो है ये गॉड की सबसे बड़ी क्रिएशन है। अब कबीर एक्चुअली क्या करते हैं, कई तरह के व्यूज जो हैं प्रोपाउंड करते हैं किस पर, सोल पर। तो इसलिए सोल को लेकर उनका कोई एग्जैक्ट व्यू समझना थोड़ा मुश्किल है, बट स्टिल जो उनके दोहे हैं, जो उनके कोटेशंस हैं, उनसे हम काफ़ी हद तक अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो कहते हैं, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो मन खोजा आपना तो मुझसे बुरा ना कोई। What he is trying to say here कि अगर आप बुराई बाहर ढूंढोगे तो आपको कोई बुरा नहीं मिलेगा, पर अगर आप अपने अंदर झांक के देखोगे तो आपको पता पड़ेगा कि आपसे बुरा कोई नहीं है। मतलब बाहर जो है वो किसी तरह का आपको नॉलेज जो है नहीं मिलेगा, जो भी नॉलेज है वो सब आपके अंदर है, आपके अंदर सोल है। और ये सोल क्या है, यही गॉड का जो है एक पार्ट है जो आपको हर चीज़ का नॉलेज जो है देगा। Now moving on, next is impermanence of the world.
अब यहाँ पर जो है कबीर कहते हैं कि जो वर्ल्ड है वो क्या है, वो इम्परमानेंट है। ये वर्ल्ड क्या है, नश्वर है, और इवन इसकी जो थिंग्स हैं सारी की सारी लिविंग या नॉन लिविंग, ये सब थिंग्स भी क्या हैं, ये सब भी नश्वर है। इन सब का एक ना एक दिन क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा। They all would cease to exist someday. इसीलिए वो अपने फॉलोअर्स को कहते हैं कि जो मौत है, जो डेथ है, हमें उसका शोक नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि every person is bound to die. अब देखिए यहाँ पर कबीर जो हैं वो क्या एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं, अगर आपको उसको समझना है तो एक डायग्राम मैं आपको अभी से क्लियर कर देता हूँ। तो देखिए हम सब जो हैं, हम क्या हैं, तो हम जो हैं हम जीवात्मा हैं, यानी कि हम सोल हैं। अब हमें जो है किस तक पहुंचना है, तो हमें जो है परमात्मा तक पहुंचना है, जो कि क्या है, गॉड है। अब हम सबके बीच में क्या है, एक दीवार है। जो सोल है और जो परमात्मा है उनके बीच में क्या है, एक दीवार है। और ये दीवार किसकी है, तो ये दीवार जो है माया की है। और ये जो माया है इसके क्या है, तो इसके कई सारे फॉर्म्स हैं जो हमें क्या कर रहे हैं, हमें जो है गॉड तक पहुंचने में रोक रहे हैं। अब ये माया कहाँ है, तो ये माया जो है इस वर्ल्ड में है। तो ये वर्ल्ड जो है ये क्या कर रहा है, ये आप यानी कि जीवात्मा को गॉड तक पहुंचने से रोक रहा है। और ये आपको रोक किससे रहा है, ये आपको माया से रोक रहा है। माया के कई सारे फॉर्म्स हैं, जैसे लस्ट, कामिनी, ग्रीड, अटैचमेंट और ईगो। अब इनको हम माया में समझेंगे। अब अगर आपको पहुंचना है किस तक, गॉड तक, तो उसके लिए आपको क्या होना चाहिए, आपके अंदर जो है भक्ति होना चाहिए, क्योंकि ये भक्ति ही क्या करेगी, जो जीवात्मा है उसको परमात्मा से मिलाएगी। और इस वर्ल्ड में तो क्या है, इस वर्ल्ड में तो सिर्फ माया है जो आपको क्या करेगी, परमात्मा तक पहुंचने से रोक देगी। अब I guess आप इम्परमानेंस ऑफ वर्ल्ड जो है उसको काफी अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि इस वर्ल्ड में क्या है, सब कुछ क्या है, इम्परमानेंट है। ओनली, ओनली ट्रुथ और परमानेंट रियलिटी क्या है, गॉड है, जिसको आप सिर्फ और सिर्फ किससे अटेन कर सकते हो, तो भक्ति से जो है अटेन कर सकते हो। इसी पर कबीर कहते हैं, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होगी बहुरी करेगा कब। मतलब जो आप कल करने वाले हो उसको आज करो, और जो आज करने वाले हो उसको अभी करो, क्योंकि जो वर्ल्ड है ये क्या हो सकता है, कभी भी खत्म हो सकता है और फिर जो है आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसके अगर मैं और डीपर मीनिंग की बात करूं तो हम जो है हमारी कभी भी क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। हमारा जो थॉट है, जैसे सपोज आप दान करना चाहते हो तो ये आपका दान करने का जो थॉट है ये कुछ टाइम बाद क्या हो सकता है, खत्म हो सकता है। तो जो कुछ भी हमें करना है वो हमें अभी के अभी करना होगा, अगर हमें गॉड की भक्ति करना है तो उसके लिए हमें अपने रिटायर होने का वेट नहीं करना होगा, क्योंकि हमें नहीं पता कल हम रहेंगे या नहीं रहेंगे। अगर हम गॉड की भक्ति करना चाहते हैं तो वो हमें आज और अभी से ही शुरू कर देना चाहिए। इसके अलावा वो कहते हैं, कबीरा गर्व न कीजिए ऊंचा देख आवास, कल पड़ो भू लेटना ऊपर जमसी घास। मतलब आप जो है बहुत ज़्यादा प्राउड फील मत कीजिए अगर आपका एक बहुत बड़ा मेंशन है, क्योंकि इस वर्ल्ड में कुछ भी परमानेंट नहीं है। एक दिन हो आएगा जब आप क्या होगे, आप जो है डर्ट में मिल जाओगे, धूल में मिल जाओगे और आपके ऊपर जो है घास जो है, ग्रास जो है उगने लग जाएगी। I guess आपने सुना होगा, मिट्टी से जन्मे हैं और मिट्टी में ही मिल जाना है। तो ये क्या है, ये उनका इम्परमानेंस ऑफ वर्ल्ड है, जिसमें वो कहते हैं कि ये वर्ल्ड जो है ये क्या है, नश्वर है, इसमें क्या है, माया है। ये माया आप जीवात्मा को क्या कर रही है, परमात्मा में मिलने से रोक रही है। तो आपको इस वर्ल्ड में चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा अटैचमेंट या शोक जो है नहीं रखना है। आपको निर्भय होकर निर्गुण चीज़ों में क्या करना है, जो भक्ति है वो करना है, डिवोशन जो है, लव जो है करना है। ठीक है, now let us understand माया। अब जो माया है उसके लिए कबीर कहते हैं कि ये सबसे बड़ी ऑब्स्टिकल है किसके लिए, जो हम हैं यानी सोल है उसके परमात्मा में मिलन के लिए। ये क्या करती है, ये हमको जो है ठगती है, ये महापापिनी है। ठीक है, ये क्या है, तो ये अविद्या है, इग्नोरेंस है। मतलब जैसे आपके आसपास क्या है, आपके आसपास सपोज कार्स हैं, बाइक्स हैं, आपकी क्या कहते हैं वाइफ है, आपकी फैमिली है, तो इन सब चीज़ों से आप क्या हो जाते हो, बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हो और जो गॉड है उसको भूल जाते हो, ना उनके लिए डिवोशन रखते हो, ना ह्यूमैनिटी के लिए लव रखते हो। तो ये सब होता किसके कारण है, ये माया यानी अविद्या के कारण होता है, जो हमको क्या करती है, मंत्रमुग्ध कर लेती है। और जो भी ट्रुथ और नॉलेज है यानी कि जो गॉड है उसको हमें देखने नहीं देती है और उसकी जगह हमें क्या दिखाती है, हमें लस्ट दिखाती है, क्रेविंग्स जो है दिखाती है। क्रेविंग मतलब किसी चीज़ को पाने की ना बुझने वाली प्यास जो है ये हमारे अंदर जो है पैदा करती है। और यहाँ पर कबीर जो है माया के कई सारे फॉर्म्स की बात करते हैं। जैसे अगर हम बात करें लस्ट मतलब मुझे कोई चीज़ चाहिए, किसी चीज़ की कामना हो, वासना हो। कामिनी से यहाँ पर उनका मतलब होता है नारी से, वुमेन से। यस, जो वुमेन है उसको जो कबीर है वो किससे कंपेयर करते हैं, तो वो माया से कंपेयर करते हैं। वुमेन को लेकर उनके व्यूज़ हम सोशल थॉट्स में और डिटेल में देखेंगे।
इसके अलावा माया का एक फॉर्म बताते हैं वो ग्रीड। ग्रीड यानी किसी चीज़ का लालच कि मुझे ऑडी चाहिए, मर्सिडीज चाहिए, इट डज नॉट मैटर कि ये मेरे लिए नेसेसरी है या नहीं है। और इसका एक और फॉर्म बताते हैं वो अटैचमेंट। अटैचमेंट मतलब कि ये मेरे मॉम डैड हैं या ये मेरी वाइफ है, ये मेरी फैमिली है या ये मेरी गाड़ी है, ये हमेशा मेरे पास रहेगी। या फिर एक फॉर्म बताते हैं वो ईगो। ईगो मतलब कि मैं क्या हूँ, तो मैं ब्राह्मण हूँ, क्षत्रिय हूँ, तो मैं दूसरों से क्या हूँ, मैं दूसरों से कहीं ना कहीं सुपीरियर हूँ। और इसीलिए वो माया के बारे में कहते हैं, माया ऐसी पापिनी फंदा ले बैठी हाट, सब जग तो फंदे पड़ा कबीरा आया काट। अब what he is trying to say here कि माया क्या है, तो माया एक पापिनी है। ये क्या लेकर बैठी है, तो ये जो है फंदा लेकर बैठी है, कहाँ पर, हाट में। अब हाट का मतलब क्या होता है, मार्केट होता है। और यहाँ पर मार्केट से एक्चुअली में कबीर का मतलब किससे है, तो वर्ल्ड से है। अब ये माया जो है इसका क्या पड़ा है, पूरे वर्ल्ड में जो है आप देख सकते हैं इसका जो है फंदा जो है पड़ा हुआ है। पर जो कबीर है, कबीर ने क्या करा है, ये जो फंदा है इसको उन्होंने क्या कर दिया है, काट दिया है। जो कि वो जो है क्या करते हैं, जो गॉड है उसको लव करते हैं, उसकी जो क्रिएशन है ह्यूमंस जो है उनको लव करते हैं, और वो गॉड में सच्चा डिवोशन रखते हैं, सच्ची भक्ति रखते हैं। उनका जो गॉड को पाने का मोटिव है तो कुछ भी मोटिव एक्चुअली में है ही नहीं। तो इसलिए कबीर ने क्या करा है, इस फंदे को काट दिया है। I guess आपको माया भी क्लियर हो गया होगा इस डायग्राम की हेल्प से। अब इसके बाद वो बात करते हैं किसकी, साल्वेशन की। अब जो साल्वेशन है वो भी क्या है, कबीर का एक कंटेंशन है, एक लॉजिक है, एक तर्क है। कबीर जो है साल्वेशन के लिए कहते हैं ये क्या है, तो ये फ्रीडम है from the pain of life and death. मतलब जो जीवात्मा है उसका किसमें मिल जाना, उसका परमात्मा में मिलन हो जाना, यही क्या है, साल्वेशन है। और इसके लिए, इसके लिए किसी पर्सन को कैसा होना चाहिए, फियरलेस होना चाहिए। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, साल्वेशन के लिए पहली कंडीशन जो है कबीर क्या बताते हैं, तो फियरलेसनेस बताते हैं। इसीलिए मैंने आपको उनका एक पद भी बताया था, निर्भय निर्गुण गुण रे गाऊंगा। ठीक है, तो निर्भय होना क्या है, सबसे पहली रिक्वायरमेंट है। अगर आप इस लाइफ में कोई भी चीज़ जो है वो आपको नहीं मिल रही और आप उससे डर जा रहे हो, तो इसका मतलब आपको साल्वेशन नहीं मिल सकता, क्योंकि अभी भी आपके अंदर क्या है, जो माया है उसका जो फंदा है वो आपके ऊपर डला हुआ है। ठीक है, तो ये जो लाइफ है इसको एक्चुअली वो क्या करते हैं, इसको वो बताते हैं कि ये इंटरप्ले है किसका, दो स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स का। I guess जो आपको पहले क्लियर हो चुके हैं। पहला क्या है? जीवात्मा। दूसरा क्या है? परमात्मा। और साल्वेशन क्या होता है? साल्वेशन होता है जब इन दोनों का क्या हो जाए, जब इन दोनों का यूनियन हो जाए, जीवात्मा जो है वो किस में मिल जाए, वो परमात्मा में मिल जाए। अब इसी बात को एक एग्जाम्पल से कबीर जो है क्लियर करते हैं। सपोज अगर हम बात करें एक तालाब की, अब ये जो तालाब है इसमें क्या है, इसमें ढेर सारा पानी है। अब इसी में आप क्या रख दीजिए, तो एक पॉट रख दीजिए, एक घड़ा रख दीजिए, और इस पॉट में आप क्या कर दीजिए, एक होल कर दीजिए। अब ऐसे में क्या होगा, इस पॉट से जो पानी है वो कहाँ गिरेगा, तो वो तालाब में गिर जाएगा। अब यहाँ पर ये जो तालाब है एक्चुअली में इसको कबीर क्या बताते हैं, तो इसको कबीर जो है परमात्मा जो है बता देते हैं। और ये जो पॉट है इससे जो पानी गिर रहा है इसको वो क्या कहते हैं, तो इसको वो जीवात्मा जो है कह देते हैं। और ये दोनों, ये दोनों यानी पॉट का पानी जब तालाब में गिर जाता है तो इसी को वो क्या कहते हैं, साल्वेशन जो है कह देते हैं। ये मिलन जो है यही क्या है, लिबरेशन है, साल्वेशन है। और जो साल्वेशन है उसका पाथ क्या है, तो उसका पाथ I guess आप अभी तक अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि जो गॉड है उसको अटेन करने का सिर्फ एक ही पाथ है, और वो पाथ किसका है, भक्ति का है, डिवोशन का है। और आपको यहाँ पे क्या रखना होगा, इंटेंस लव रखना होगा और डिवोशन रखना होगा। हम सब क्या हैं, हम सब ब्रह्म हैं। तो जब हम सब गॉड हैं, ब्रह्म हैं, हम सब में उसका पार्ट है, तो हमें पूरी ह्यूमैनिटी के लिए क्या रखना होगा, लव रखना होगा, गॉड के लिए प्रेम रखना होगा, और हमें गॉड के लिए सच्चा डिवोशन जो है, सच्ची भक्ति जो है करना होगा, तभी हमें क्या मिल सकता है, तभी हमें गॉडहुड जो है वो मिल सकता है। हमें टोटल सबमिशन करना होगा गॉड के फीट पर, और इसी से क्या होगा, अल्टीमेट गोल जो है वो जो है हमें क्या होगा, अचीव होगा। एंड कबीर यहाँ पर क्लियरली स्टेट कर देते हैं कि ये जो गॉड के लिए भक्ति है, ये जो गॉड के लिए सबमिशन है, इसके लिए आपको किसी तरह के रिचुअल्स जो है, किसी तरह की सेरेमनीज जो है, समारोह जो है, अनुष्ठान जो है, वो करने की किसी तरह की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपके अंदर क्या होना चाहिए, प्यूरिटी ऑफ हार्ट होना चाहिए, अनफ्लिंचिंग डिवोशन जो है होना चाहिए। सिर्फ ये दो चीज़ें क्या है, असेंशियल है। तो इस तरह से कबीर जो है अपने फॉलोअर्स को एडवाइस करते हैं कि गॉडहुड जो है वो आपको किससे मिलेगा, तो वो पाथ ऑफ भक्ति से मिलेगा। नाउ आई थिंक जो कबीर के स्पिरिचुअल थॉट्स हैं वो आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Now let us understand social thoughts of Kabir.
अब कबीर की जो प्रीचिंग्स है उन्होंने एक्चुअली में क्या करा है, तो जो ऑप्रेस्ड ह्यूमैनिटी है, जो दबी कुचली मानवता है, उसको अपलिफ्ट करने का कहीं ना कहीं काम करा है। उन्होंने स्ट्रेंथ दी है लोगों को कि वो क्या कर सके, अपने फीट पर स्टैंड कर सके और फाइट कर सके against what, religious, social and political inequalities. Religious मतलब हिंदू मुस्लिम, सोशल मतलब ब्राह्मण शूद्र, और पॉलिटिकल मतलब सोसाइटी में आपकी रैंक क्या है, हाई है कि लो है वाली इनइक्वलिटीज। इसके अलावा वो क्रिएट करते हैं एक नया यूनिवर्सलिज्म और कल्चर जो कि बेस्ड होता है किस पर, वननेस ऑफ अल्टीमेट रियलिटी, यानी कि गॉड जो है वो एक है, वो राम भी है, वो रहीम भी है। और इसके अलावा ब्रदरहुड ऑफ मैनकाइंड पर, यानी हम सब ह्यूमंस जो हैं वो हिंदू मुस्लिम होने के पहले क्या हैं, तो वो इंसान है, क्योंकि हमारा जो बर्थ प्रोसेस है वो सबका क्या है, सेम है, तो हम में क्या है, हम में कंप्लीट इक्वलिटी है। तो जो स्पिरिट ऑफ सोशल रिफॉर्म इनके लिटरेचर में मिलती है उसे हम इन फॉलोइंग पॉइंट से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। Now let us understand them one by one. तो सबसे पहले वो जो है क्या करते हैं, जो आइडियल वर्शिप है उसको कंप्लीटली डिनाई कर देते हैं और वो कहते हैं कि ये क्या है, ये एक सोशल एविल है जो हमारी सोसाइटी की जो हेल्थ है उसको क्या कर रहा है, खराब कर रहा है। इवन वो कहते हैं कि ये क्या है, ये उन वीड्स की तरह है जो क्रॉप को क्या कर देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और ये क्या है, ये एक मीन्स है प्रीस्ट के लिए लोगों को सिर्फ और सिर्फ लूटने का। तो इस तरह से कबीर जी जो है वो स्ट्रेस करते हैं किसके लिए, ऐसा वर्क करने के लिए जो हमारी लाइफ को बेटर बनाने में क्या हो, यूजफुल हो, और डिनाई करते हैं किसकी, आइडियल वर्शिप की। और इसी से रिलेटेड इनकी सेइंग्स जो है यहाँ पर रिटर्न डाउन है, जिसको हम ऑलरेडी अपनी फिलोसफी के स्टार्ट में अच्छे से डिटेल में अंडरस्टैंड कर चुके हैं। Now moving on, antagonist of caste system and evil practices. Kabir जो थे वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अपोनेंट थे कास्ट सिस्टम के। वो स्ट्रेस करते थे कि जो गॉड की क्रिएशंस है वो सारी की सारी क्या है, इक्वल है। और जो उनके फॉलोअर्स होते हैं उन्हें वो साफ-साफ कहते थे कि आपको जो इनह्यूमन प्रैक्टिसेस हैं, अनटचेबिलिटी है, feeling of high and low है, ये सब चीज़ें क्या करना है, कंप्लीटली गिव अप करना है। इसीलिए कबीर कहते हैं, जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो मयान। मतलब किसी भी जो साधु है या कोई भी पर्सन जो है उसकी हमें क्या नहीं पूछनी चाहिए, जाति जो है नहीं पूछना चाहिए। हमें उसका क्या देखना चाहिए, हमें उसका ज्ञान देखना चाहिए, उसकी क्वालिटीज जो है देखना चाहिए।
अब किसी भी अगर हम तलवार की बात करते हैं तो हम जो है तलवार का ही क्या करते हैं, मोल करते हैं। उसके ऊपर जो मयान रहता है, जो कवर रहता है, उसका जो है हमारे लिए कोई मीनिंग नहीं होता है। यहाँ पर जो डीपर मीनिंग है कबीर जी का वो ये है कि तलवार जो है उसकी कीमत है, यानी कि जो पर्सन है उसकी क्वालिटीज़ की, उसके गुण की, उसके नॉलेज की क्या है, वैल्यू है। उसके ऊपर जो कवर है, जो मयान है, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। उसी तरीके से जैसे कि एक पर्सन के ऊपर जो कास्ट का कवर है कि वो ब्राह्मण है कि वैश्य है कि शूद्र है, इसकी कोई वैल्यू जो है नहीं होती है। इसके अलावा वो अपोज करते हैं किसको, रिचुअल्स को और सेरेमनीज को, यानी अनुष्ठान को और समारोह को। और इसके ऊपर वो क्या करते हैं, लॉजिकल क्वेश्चंस जो हैं रेस करते हैं सारे आडंबर और सुपरस्टिशंस यानी अंधविश्वासों पर। एग्जाम्पल के लिए, मुंड मुडाए हरि मिले सबको ही ले या मुडाए, बार बार के मुंडते भेड़ना बैकुंठ जाए। मतलब जो सिर है उसको मुंडाने से अगर गॉड मिल जाते तो फिर क्या बात थी। जो भेड़ है उनका तो साल में बार बार क्या होता है, मुंडन होता है, बट स्टिल वो हेवन जो है नहीं चली जाती है। इस तरह से जो रिचुअल्स और सेरेमनीज है रिलीजन्स में, उसको वो क्या करते हैं, अपोज करते हैं। इसके अलावा ह्यूमैनिटी जो है उसको कबीर जो है बहुत ज़्यादा क्या देते थे, रिस्पेक्ट देते थे। वो कहते थे हमें सबको क्या देना चाहिए, रिस्पेक्ट देना चाहिए बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के। सबको वो क्या मानते थे, इक्वल मानते थे, क्योंकि हर पर्सन के क्या होते हैं, एक हेड होता है, दो आर्म्स होते हैं, दो लेग्स होते हैं। वो लोगों से पूछते थे कि अगर जो है हम सब क्या है, कहीं ना कहीं सिमिलर दिख रहे हैं, तो फिर हम कैसे डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ किसी पर्सन की कास्ट और रिलीजन के बेसिस पे। लोगों के जो थोड़े बहुत लुक्स हैं वो क्या हो सकते हैं, जो फेशियल फीचर्स हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं, किसके कारण, उनके एनवायरनमेंट के कारण, क्लाइमेट के कारण, या फिर कुछ अलग फैक्टर्स के कारण। बट उनकी जो बॉडी का बेसिक स्ट्रक्चर है वो तो क्या रहता है, सेम रहता है। इसीलिए गुरु कबीर जी कहते हैं, हिंदू कहूँ तो मैं नहीं, मुसलमान भी नहीं, पांच तत्व का पुतला ये भी कहले माही। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट है उनकी सेइंग्स इक्वलिटी पर। अब यहाँ पर जो ब्राह्मण्स हैं उनकी सुपीरियरिटी को वो चैलेंज करते हैं, और यहाँ पर जो है जो फिजिकल अपीयरेंस है, skin, bones, parts of body, इनके ऊपर कहते हुए वो साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट देते हैं सुपीरियरिटी के अगेंस्ट कि एक ही त्वचा हड़मल मूता, एक रुधिर एक ही गुदा, एक बूंदे सिरती रांची, को है वामन को है सुधा। इसके अलावा वो यहाँ पर क्या करते हैं, आर्ग्यूमेंट देते हैं प्रोसेस ऑफ बर्थ पर, जो वो कहते हैं कि सभी कास्ट के लिए क्या होती है, सेम होती है, चाहे वो ब्राह्मण हो चाहे वो क्या हो, शूद्र हो, सभी चिल्ड्रन का जो बर्थ है वो सेम मैनर में होता है। और इसी पर वो कहते हैं जो तू ब्राह्मण ब्राह्मणी के जाया, आन बाट के काहे नहीं आया। I guess आपको ये बातें अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। इसके अलावा वुमेन की अगर हम बात करें तो वुमेन पर जो कबीर के व्यूज हैं वो थोड़े से आपको चौंकाने वाले लग सकते हैं, बिकॉज कबीर जो है अपने टाइम के लोगों के ही अकॉर्डिंग जो वुमेन है उसके लिए काफ़ी अच्छा जो है नहीं सोचते थे। वो वुमेन को कैरेक्टराइज करते हैं कैसे, एक ब्लैक कोबरा या फिर हेल जो है उसका पिट या फिर रिफ्यूज ऑफ द वर्ल्ड के तौर पर। और इसीलिए कबीर कहते हैं नारी की झाई पड़त अंधा होत भुजंग, कबीर तिनकी कौन गति जेनित नारी के संग। मतलब कबीर कहते हैं कि जो नारी है उसकी अगर परछाई भी पड़ जाए तो सांप भी क्या हो जाता है, अंधा हो जाता है। तो किसी पुरुष पर अगर इसका असर पड़ता है तो उसकी क्या हालत हो सकती है। इवन वो जो है नारी है उसको क्या मानते हैं, एक हर्डल मानते हैं किसी भी मैन की स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में। I guess आपको याद होगा हमने माया में समझा था कि जो माया है उसके कई फॉर्म्स में से एक फॉर्म क्या है, कामिनी है, यानी नारी और उसकी सुंदरता है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि वुमेन जो है वो क्या करती है, सब कुछ जो है रुइन कर देती हैं जब वो किसी मैन के पास आती है। मैन के अंदर जो डिवोशन, साल्वेशन और डिवाइन नॉलेज है वो उसकी सोल के अंदर जाना ही क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। और इसी पर कबीर की ये सेइंग जो है आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो नारी पर यानी वुमेन पर उनके जो व्यूज़ हैं वो दिखते हैं उनके एग्रेसिव अटैक्स में जो कि माया के अगेंस्ट रहते हैं। इवन ऑलमोस्ट एवरीवेयर वो क्या करते हैं, जो माया है उसको वुमेन से लिंक कर देते हैं, जो कि क्या करती है, आपको लुभाती है और एंट्रैप करने की यानी जाल में फंसाने की कोशिश करती है और आपकी जो स्पिरिचुअल लाइफ है उसको डिस्ट्रॉय कर देती है। बट जो कबीर है वो कुछ कंपनसेटरी वर्ड्स भी माया के लिए कहते हैं, जो हमारी रिसेंट गवर्नमेंट जो कहती है बेटी बचाओ के लिए उससे सिमिलर हैं। जैसे गर्ल्स नहीं बॉर्न होगी तो आपको रोटीज कौन देगा, या फिर अगर हम बात करें सपोज आप एक सेंट भी हो तो इवन आपको भी बर्थ कौन देगा, तो आपको भी एक वुमेन ही बर्थ देगी। तो इस पर वो कहते हैं नारी नरक ना जानिए सब संतान की खान, जन्मे हरिजन उपजे सोए रतन की खान। मतलब जो नारी है आप उसको हेल जो है उसका दरवाजा मत समझिए या उसको हेल मत समझिए, वो तो क्या है, सभी सेंट्स की जो है गोल्ड माइन है, क्योंकि वुमेन ही क्या करती है, वुमेन भी सभी मेन को क्या देती है, बर्थ जो है देती है। वुमेन क्या है, वो तो ज्वेल्स की कहीं ना कहीं खदान है। तो यहाँ पर मेन को वो ज्वेल कह रहे हैं और वुमेन को खदान जो है कह रहे हैं। अब इसके अलावा फ्रैटर्निटी पे उनके व्यूज़ हमें अंडरस्टैंड करनी चाहिए। वो हमेशा क्या करते हैं, लव फ्रेंडशिप वगैरह को स्प्रेड करने का ट्राई करते हैं और वो सपोर्ट करते हैं किसको, नीडी और डाउन ट्रोडन लोगों को। डाउन ट्रोडन मतलब जो लोअर कास्ट पीपल होते हैं, जो क्या कहते हैं बैकवर्ड क्लासेस होती है उनको। बट इसका मतलब ये नहीं है कि जो अदर पीपल है उनको वो क्या करते हैं, हेट करते हैं। वो उनको भी क्या करते हैं, लव करते हैं और इक्वल मानते हैं। बस वो क्या करना चाहते हैं, जो फॉल कंसेप्ट्स ब्राह्मण्स के माइंड में है उनको वो क्लियर करना चाहते हैं। अदरवाइज वो सबसे ही क्या करते हैं, स्वीटली बात करते हैं और दूसरों को भी ऐसा ही करने को कहते हैं। और इसीलिए उन्होंने अपने कपलेट दोहे में कहा है, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, आपन तन शीतल करे औरों को सुख होए। I guess आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब इसके अलावा वो लोगों के नेचर के ऊपर अपने व्यूज देते हैं। अब कबीर के जो सरमन्स है वो क्या है, कंप्लीटली रियलिटी के ऊपर बेस्ड है। वो पॉइंट आउट करते हैं कि लोग क्या करते हैं, गॉड को प्रे करते हैं जब वो ट्रबल में होते हैं, बट कोई भी पर्सन गॉड को तब याद नहीं करता जब वो क्या होता है, हैप्पी होता है। तो इसी कारण क्या होता है, लोगों को सौरव जो है फेस करना पड़ता है। इसी पर वो कहते हैं, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोए, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। ठीक है, नेक्स्ट is उनके एजुकेशन पे व्यूज। तो जो उनके एजुकेशन पे व्यूज है माय फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर वो एजुकेशन में के बारे में कहते हैं कि एजुकेशन जो है वो किसी भी चाइल्ड को क्या करती है, एक परफेक्ट सोशल बीइंग में कन्वर्ट करती है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो एजुकेशन है वो आपको इस लायक बनाती है कि आप क्या कर पाए, आप वेलफेयर ऑफ सोसाइटी में क्या कर पाए, वर्क कर पाए या सोसाइटी के वेलफेयर के लिए वर्क कर पाए और उसका जो डेवलपमेंट है उसमें कंट्रीब्यूट कर पाए। जैसे कबीर जो है उनके पास भले बुक एजुकेशन नहीं थी पर उनके पास स्पिरिचुअल एजुकेशन थी और उनका जो कंट्रीब्यूशन है वो फिफ्टीन सेंचुरी में इतना इंपॉर्टेंट था कि आज भी हम क्या कर रहे हैं उसको अंडरस्टैंड जो है कर रहे हैं। इवन अगर आप जैसे कोई चीज़ सीख रहे हो, कोई एजुकेशन ले रहे हो, तो उससे क्या होना चाहिए, जो हमारी सोसाइटी है उसको बेनिफिट होना चाहिए। What I am trying to say here कि एज अ ह्यूमन हम क्या करते हैं अपनी लाइफ में पैसे के पीछे भागते रहते हैं, बट हमारा जब एंडिंग टाइम होता है तो हमारे मन में एक ही सवाल आता है कि मेरी ये जो लाइफ है क्या इससे मैंने ह्यूमैनिटी के बेटरमेंट में कुछ भी कंट्रीब्यूशन जो है वो दिया है या फिर नहीं दिया है। इसके अलावा वो एजुकेशन को ये मानते हैं कि एजुकेशन क्या करती है, किसी भी पर्सन को इस लायक बनाती है कि वो क्या कर सके, जो सोसाइटी है उसको चेंज कर सके उसके टाइम और नीड्स के according. What I am trying to say, जो वुमेन है उनके राइट्स जो है वो क्यों छीन ले गए, क्योंकि इंडिया में बहुत ज़्यादा इन्वेशंस होने लग गए थे, तो वुमेन के प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट थी। बट जब ये इन्वेजन्स बंद हो गए तब वुमेन को उनके राइट्स जो है लौटाए जाने चाहिए थे। और ये बात ऐसा ही पर्सन समझ सकता है जो क्या हो, जिसके पास रियल एजुकेशन जो है हो। बट इस पर कबीर कहते हैं कि जो एजुकेशन है वो उनके टाइम पे जो होती थी वो एजुकेशन जो है सही नहीं थी। वो एजुकेशन के फील्ड में क्या लाना चाहते थे, तो एक रेवोल्यूशन जो है लाना चाहते थे, क्योंकि उनके टाइम की जो एजुकेशन थी उसमें लोग क्या करते थे, सिर्फ और सिर्फ चीज़ों को रटते थे और रीड जो है करते थे। वो जो है उनका जो रियल मीनिंग है, जो रिलीजियस स्क्रिप्चर्स का रियल मीनिंग है वो जो है उसको अंडरस्टैंड नहीं करते थे। यहाँ पर वो जो है जो हिंदू और इस्लाम दोनों के जो धर्म के ठेकेदार हैं उनके अगेंस्ट जो है बात जो है यहाँ पर कर रहे हैं कि जो टीचिंग है उसे क्या नहीं किया जाता, इनकलकुलेट जो है उनके टाइम पीरियड में नहीं किया जा रहा था। ये सिर्फ और सिर्फ क्या किया जा रहा था, तो पैरट लर्निंग जो है की जा रही थी, जो किसी भी सोसाइटी के वेलफेयर के लिए उनके अकॉर्डिंग बिल्कुल भी सही नहीं था। इसीलिए वो कहते हैं, पोथी पढ़ पर जग मुआ पंडित भया न कोय, ढाई आकर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। मतलब किताबें पढ़ने वाले बहुत से लोग आए और इस वर्ल्ड से चले गए, पर उनमें से कोई भी पंडित नहीं बन पाया। पर अगर कोई पर्सन जो है उसने ढाई आखर प्रेम के पढ़ लिए, मतलब उसने जो लव है उसको समझ लिया, या फिर जो पोथी है उसके अंदर जो रियल मीनिंग है, जो किसी भी रिलीजन की रियल टीचिंग्स है उसको समझ लिया, दया को समझ लिया, इंसानियत को समझ लिया, तो वो व्यक्ति क्या बन जाएगा, वो व्यक्ति जो है पंडित जो है बन जाएगा। I guess education पर भी उनके व्यूज आपको क्लियर हो गए होंगे। Last but not the least, teacher यानी गुरु जो है उसके ऊपर वो कहते हैं कि जो टीचर है, जो गुरु है, उनका जो दर्जा है, उनकी जो पोजीशन है वो सबसे क्या है, प्राइम है। क्योंकि जो टीचर होते हैं वो क्या है, वो इनकारनेशन ऑफ गॉड है। गॉड सब जगह खुद नहीं जा सकते टीचिंग देने के लिए, तो वो अपनी तरफ से टीचिंग के लिए हमारे पास किसको भेजते हैं, तो वो गुरु जो है उसको भेजते हैं। और किसी भी गुरु जो है उनका गाइडेंस ही क्या होता है, किसी पर्सन को प्रॉपर डायरेक्शन और राइट साइड जो है वो देता है, जिससे पर्सन जो है वो क्या करता है, जीवात्मा जो है उससे परमात्मा की तरफ जो है बढ़ चलता है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि गुरु जो है वो गॉड से भी ग्रेट है, क्योंकि गुरु ही क्या करता है, हमें गॉड का पाथ जो है दिखाता है। इसीलिए वो कहते हैं गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। आई गेस आपको ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब प्रीवियस क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो यहाँ से तीन क्वेश्चन जो हैं वो पूछे गए। First, collection of Kabir verses क्या कहे जाते हैं, तो definitely I guess you are all know कि इसका जवाब होगा बीजक। इसके अलावा दो क्वेश्चंस और हैं, relevance of humanistic view of Saint Kabir और write comments on the social consciousness in the poetry of Kabir. तो अभी जो हमने सोशल थॉट पढ़ा है कबीर का, वो आप इन दोनों में क्या कर सकते हैं, रिटर्न डाउन कर सकते हैं। इससे आपको अच्छे मार्क्स जो हैं मिल जाएंगे। Now I guess Kabir ji की जो फिलोसफी है वो आपको कंप्लीटली क्लियर हो गई है। नाउ हम अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, दैट इज तुलसीदास जी की philosophy. So thanks for watching.